हम सब लोगों का अभी एक currently जंग चल रहा है अइसा जंग, जहाँपे हमें इंट्रेस्ट हो या ना हो हमेरे पेरेंट्स और रिष्टेदारों को बहुत इंट्रेस्ट है तो उनकी इंट्रेस्ट की वज़ा से तुम्हें इंट्रेस्ट लेना होगा वरना ये लोग तुम्हारी लेंगे तुम्हें पता मैं हमेशे से ऐसा बंदा रहा हूँ जिसको एक्जाम्स के बारे में जरा भी टेंशन नहीं रहता पांच दिन में एक्जाम्स है मुझे पता मुझे कौन से चैप्टर्स कवर करना है मुझे पता भी है कि कौन सी questions आएंगे क्योंकि मेरे पास है दो साल पुराने question papers और अगर मेरा calculation सही है तो हर साल के exams के pattern के हिसाब से इससे ही most questions आएंगे तो अभी मुझे क्या करना है अभी मुझे सोना है चोते दिन कल exam से मैं पढ़ा रही chapter chapters भूल गया कौन-कौन से chapters है okay, okay questions paper चलो ये तो है मेरे पास यही रटा मार लेता हूँ सार इदर से खाई कितनी दूर है अब let's talk about पढ़ाई exams का basic, basic हिसा मुझे books open करता है माईग्रेन हो जाता है मेरी brain के last brain cells इस बात में confused रहते की हमारा काम क्या है पढ़ाई, ये क्या होती है चलो हम सब सोचाते है अब जैसे जैसे मैं करने बैखता हूँ पढ़ाई, एक तो साला इतने chapters दैन मैं जाता हूँ अपने दोस्तों के पास ये सोचके कि group study में study करेंगे एक दूसरे की मदद करेंगे हेलो मेरे प्यारे दोस्तों आज हम करेंगे group study एक बार बठाओ, एक group study किसका area था भाई ये, प्रणीप का area था ये सुना मेरे लॉंडो, मुझे पता है तुम लोगों को टर लग रहा है कि group study के नाम पे हाँ, हम real study करेंगे लेकिन मैं 100% बोलता है आज हम सब मिलके पढ़ाई करेंगे एक दुसरे की मदद करेंगे और एकदम top marks लाएंगे बोलो, कौन-कौन है मेरे साथ यारे, शंडीप महिस्वारी भाई, एक autograph दे भाई चलाए, चलो, सब study cut है बैक के अभी एक बज़ा है, शाम के पांच बज़े तक नौन-स्टॉप पढ़ाई, समझे? तीस मिनिट बाद मैं बोल रहा, वो बिली जीतेगी भाई चलो, वो काली बिली, वो बाच रॉंग है वो जीतेगी, तू बच लाएगा लगाएगा दस रुपाई, दस रुपाई मेरे या, या मुझे देगा ग्रुप सुड़ी के चक्कर में दस रुपाई के लॉस हो गया अब मैं यही पढ़ूँगा घर में अकेले में अब में अकेले पढ़ना कितना मुश्किल हो सकता है अगर मैं अकेले खुद के साथ खेल सकता हूं तो इसमें जीप्यू नहीं है ग्राफिक्स काड के बेना कैसा कम्प्यूटर एक तो इतने घटिया मार्क्स उपर से यह क्या है अरे मैं मैं सारके की बुवी ले देखी आपने चले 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 और यह क्या है वाटर दे बेसिक्स अव दे कम्प्यूटर में सीपीउ मदरबूड रैम तो सही है यह आटी एक्स फोर्टी डैंटी टी आई ग्राफिक्स काड यह यह क्या है बेना ग्राफिक्स काड का कैसा कम्प्यूटर गेम्स भी तो खेल ले ना साईसे हेलो, रुख जाओ, क्या तुम लोग कुछ इजी कैश कमाना चाहते हो, वेल, आज में लाया हूँ, हनीगेन, हनीगेन ही कैसा है पर जो कि तुम्हारे इंटरनेट कनेक्शन को यूस करके, तुम्हें पैसे कमा के देगा, without any efforts, है तुम इससे कोई कार या फिर बड़ा घर नही अब ये तुम्हारा इंटरनेट कनेक्शन को यूस करके, वेब की information gather करेगा, क्योंकि companies को information चाहिए होता है, internet connections के through, ताकि वो जान पाए, कि कहां पे सस्ता deal है, and जब तुम और और बी अलग users, हनीगेन को अपना internet share करते हो, तो वो companies के लिए easy हो जाता है, and वो उन्हें pay करती है, and honeygain तुम्हें pay करती है, the user को, तुम्हें अपनी privacy की चिंता करने की जरूरत नहीं है, honeygain अपनी users का data track या collect बिलकुल नहीं करती, तो यह opportunity का use कर लो, free का cash है, कमा लो, और हां, मेरे पास तुम्हारे लिए एक starting gift है, मीचे description में जो link है, वो click करो, और promo code buy यूस करो, and तुम्हें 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 अचा, चल, what are the four chambers of human art, right atrium, left atrium, left atrium, left ventricle, right ventricle, how did the universe begin, big bang theory, चाइना की पॉपिलेशन, 141 करोड, पाई का वैल्यू, 3.1415926535896, मैं ते टॉपर नहीं हूँ, मुझे कुछ नहीं आता, अरे बाई, सच्छे मैं मुझे कुछ नहीं आता, चूत या, बनाता है साले, तुझ जैसे लोगों की वज़े से ये दूनिया अभी भी भूरी है, स आगे जाके रोड में रानु मुंडल की तरह नहीं बनना, इसलिए जाते हैं, अगर तुमारा ऐसा टीचर हो तो, अम बच्चो, वो क्या है कि एक इंपोर्टन चाप्टर था, वो कवर करना भूल गया, लेकिन सेर, एक्जाम तो कल है, हां तो इसमें क्या, उस चाप्टर को खुद बढ़ लो, बस extra homework समझ लो, ये वर्स नहीं था, तो ये तो एक तो ठीक से पढ़ाते भी नहीं था ये सर, बस बुक्स से लाइन पढ़ा, बाइतागराज थेरम स्टेश जाट इन राइट अंगल ट्राइंगल, समझ गे, the square of the hypotenuse side is equal, समझ गे, to the sum of the squares of the other two sides, समझ सर, कुछ नहीं समझे, जरा समझाएंगे, समझ गे, समझ गे, अरे सिर्फ लाइन से पढ़ाना होता तो हम घर में पढ़ते न, आपको 40,000 का फीज अपने वीवी बच्चों पर उड़ाने ऐसे थोड़ी दिया यार, लेकिन यही टीचर जिसे भी होता है, कि अगर इनके class मे किसे ने टॉप किया, तो, ये, ये, मैंने सिखाए इसको, दिन रात इसके घर से लेके स्कूल तक, हर जगा सी खाता था इसे, ये कब हुआ, चुपरा है, हाँ, सब मेरा किया है, सो मैं इधर completely हार मान चुका हूँ, एक्जाम्स करीब आने वाले हैं, और ना ही मेरा group study का मैं बयोश हो गया, सो मेरी पड़ाई ठीक से नहीं गई, इन सिंपल वर्ड्स मैंने, मैंने कुछ नहीं पड़ा, ऐसे तैसे कुछ भी बिरियानी सीख के मैं गया एक्जाम ओल, अब मैं सोचा कि मैं पास वाले का देख के चीटिंग करूँगा, मालुम पढ़ता है कि उसकी हैंडराइटिंग, डॉक्टर की हैंडराइटिंग से भी खराब थी, सिर मेरे पास बेटा था एक रैंडम बंदा, जिसको मैं नहीं जानता था, आज तक मैं इससे कभी मिला भी नहीं हूँ, लेकिन पता नहीं, उसने शायद मेरा चेहरा देखा, और मेरा दुख समझा, और पता था, अब मैंने इलेना चाहता था चैंस, मुझे उसको अच्छे से लिखना था, तो मैंने उसको आखिर के लिए छोड़ दिया, और बाकियों को लिखके बैटा, फिर मैंने घड़ी देखी, पाँच मिनिट, पाँच मिनिट, बचे, इदर दे, नहीं दे, सार, मुझे उसका जवाब पता है, यह थोड़ा लिखने दे, यह ना, यह लाट, ताइम कतम हो गया तो कतम हो गया, बिखारी कही का, यह चीज ना मुझे अभी तक हांट करती है, मुझे उसका जवाब पता था, लिकिन मैं से भी लिखने पाया, किट, and this is why I hate exams, इसको बैन करो, सालब मेरा धिवा कराब हो रहा है, मैं जा रहा, बई मैं तोपर नहीं हूं, मुझे कुछ नहे आता